So finally Kalki 2898 AD is here, most anticipated movie of 2024, जिसके अंदर हमें prabhas, amitabh bachchan, deepika padukone, Kamal Haasan और भी कई सारे एक्टर्स देखने को मिलते हैं। और बात करें इस मूवी की तो इस मूवी ने एग्जैक्ट मुझे अपनी एक्सपेक्टेशंस तक पहुंचा दिया था एंड मैं पहुंच भी गया था। कहने का मतलब ये है कि ये किसी भी तरह से एक एवरेज मूवी नहीं है और ना ही ये किसी तरह की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मूवी है जिसके अंदर काफी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड वाली स्टोरी लाइन चल रही है। नहीं, ऐसा नहीं है, काफी सिंपल, काफी प्लेन सी कहानी है इस मूवी की। और मुझे पता था कि ये पार्ट वन है तो ये बस कैरेक्टर इंट्रोडक्शन कराएंगे, वर्ल्ड को थोड़ा बहुत सेटअप करेंगे और पार्ट टू के लिए कैरेक्टर्स को तैयार कर देंगे कि भाई अब आगे देखो तुम क्या होता है। और एग्जैक्ट वही चीज थी इस मूवी के अंदर। डायरेक्टर को भले ही कितना ही कॉन्फिडेंस क्यों ना हो अपने कंटेंट के ऊपर, पर फैसला तो ऑडियंस ही लेगी। और जहां तक मैंने ऑडियंस का रिएक्शन देखा है, थिएटर रिस्पॉन्स वगैरह देखे हैं ट्विटर पे, तो भाई ये मूवी फुल मचा रही है। प्रभास के फैंस को ले लो या फिर Kalki Movie के फैंस ले लो, नाग अश्विन को सपोर्ट करने वाले लोग, ये इस मूवी के विजुअल से अट्रैक्ट होकर आई ऑडियंस को ही देख लो, मोस्ट ऑफ देम एक पॉजिटिव रिएक्शन के साथ ही घर जा रहे हैं। हाँ, देखा जाए तो मूवी के अंदर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी है पर जिन्हें आप नेग्लेक्ट कर सकते हो, इजी टू फॉरगेट है, मतलब कोई इशू वगैरह क्रिएट नहीं करते। तो Kalki के कंसेप्ट से हम काफी अच्छी तरह से वाकिफ है कि ये क्या चीज है। मतलब विष्णु भगवान जो कि कलयुग के अंत में अवतरित होने वाले हैं ताकि वो इस कलयुग की घड़ी को समाप्त करके एक नए युग का आरंभ कर सके। तो कहानी पर आए तो अभी है साल 2898 एडी, जहां पर काफी कुछ चीजें बदल चुकी है। मतलब कलयुग में बहुत ज्यादा पाप बढ़ चुका है, लड़ाइयां चल रही है, प्रलय वगैरह आ चुके हैं और अब कुल मिलाकर दुनिया के अंदर सिर्फ एक ही शहर बचा है जिसे हम काशी कहते हैं। अब ये बात कहीं कहीं सेंस भी बनाती है क्योंकि मूवी के बीच में आप कुछ फॉरेन कास्टिंग को भी देखोगे। अब वो लोग ऐसे ही घूमने तो नहीं आए हैं, डेफिनेटली उन्हें पता है कि बस जीवन जीने के लिए यही एक शहर बाकी बचा है और यही हमें जीवनी बितानी है। तो काशी के लोग कैसे तैसे अपना जीवन बिता रहे हैं क्योंकि वहां पर सुख साधन वगैरह इतने ज्यादा नहीं है। अब वो सुख साधन किसने छीन लिए? कॉम्प्लेक्स नाम की एक जगह है जो कि आप देखोगे एक, जो कि एक इन्वर्टेड पिरामिड है जिसके अंदर काफी सारे एलीट लोग रहते हैं और इन सबका लीडर है सुप्रीम यास्किन। एक गॉड मेंटेलिटी से बिलोंग करता है वो, और वो अब इस तरह की उपाधि पर कैसे पहुंचा कि भाई वो सबके ऊपर रूल कर रहा है, वो इस मूवी के अंदर देखने को नहीं मिला हाल फिलहाल। तो कॉम्प्लेक्स एक ऐसी जगह है जहां पर सब तरह की चीजें हैं, एक तरह का पैराडाइज है जहां किसी भी मानव की जरूरतें पूरी की जा सकती है, जहां एम्प्लॉय भी सिर्फ उन लोगों को बनाया जाता है जो कि शायद स्ट्रांग है फिजिकली या फिर भरोसेमंद है, जिनसे हम थोड़ा उम्मीद करें कि हाँ ये फ्यूचर में काम आएगा। अगर सारे शहर वालों को मौका मिले तो वो वहीं जाकर बस जाए। अब इसी शहर के अंदर एक और जगह है जिसे संबाला कहा जाता है। अब वहाँ के लोग काफी कल्चरल है, मतलब उन्हें बिलीव है कि भगवान जो है वो अवतरित होंगे और इस कलयुग का विनाश करेंगे और उनका जन्म लेने का समय भी काफी निकट आ चुका है। और अभी जो भगवान Kalki है वो सुमति के पेट में है, यानी कि deepika padukone की कोख के अंदर है, जो कि अगेन कॉम्प्लेक्स की ही देन है। मैं समझाता हूँ कैसे। कॉम्प्लेक्स के अंदर काफी सारी लड़कियों को जमा किया जाता है और उन्हें आर्टिफिशियली कुछ केमिकल्स के द्वारा प्रेग्नेंट किया जाता है, कुछ इंजेक्ट करते हैं सीरम, जिससे पता चलता है कि वो रिपोर्ट पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव। काफी सारी रिपोर्ट्स नेगेटिव चली जाती है और काफी सारी रिपोर्ट्स जो कि पॉजिटिव तो जाती है पर सिर्फ दो तीन महीने तक ही रहती है और उसके बाद वो लड़की बैक टू नॉर्मल हो जाती है। पर deepika padukone यानी सुमति के पेट के अंदर जो बच्चा है वो पांच महीने से है, यानी कि ये एक्सपेरिमेंट कहीं कहीं सफल हो रहा है और इसी एक्सपेरिमेंट से एक दूसरा एक्सपेरिमेंट भी करना है इन्हें, जो कि इन्हें मतलब किसी बच्चे से नहीं है, इन्हें मतलब है एक तरह की सिरम से, किसी तरह की सिरम को एक्सट्रैक्ट करना है ताकि वो सिरम जो है वो सुप्रीम यास्किन तक पहुंचा सके। तो नियरली ये चीज पॉसिबल होती दिख रही है और होगी भी, क्योंकि हम जानते हैं कि Kalki भगवान की माता का नाम सुमति ही था। वही दूसरी तरफ अश्वत्थामा जो कि तप कर रहे हैं गुफा के अंदर और इंतजार कर रहे हैं अपनी मौत का कि कब ये कलयुग खत्म होगा और उन्हें इन सब चीजों से छुटकारा मिलेगा और मोक्ष की प्राप्ति होगी। और तभी उन्हें पता चलता है कि जल्द ही Kalki अवतरित होने वाले हैं और उसकी रक्षा में वो लग जाते हैं। deepika padukone के पास पहुंचते हैं। काशी से संभाला तक एकदम सेफली जेड प्रोटेक्शन के साथ deepika padukone पहुंच जाती है। अब वही एक और कैरेक्टर जिसका नाम है भैरवा, जिसे प्ले कर रहे हैं प्रभास, जिनका फैन बेस भी ऑल नो कितना ज्यादा डेंजरस है, मतलब आह, तो उनका कैरेक्टर भी कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स जाने के सपने देखता है दिन रात की, बस किसी तरह से वहाँ का एम्प्लॉय बन जाए, वहाँ काम मिल जाए, कम से कम जिंदगी आराम से तो कटेगी, एकदम मौज मस्ती होगी, प्लेजर होगा बहुत सारा। इन शॉर्ट वो कॉम्प्लेक्स के सपोर्ट में है, तो वो अब सुमति के खिलाफ हो चुका है और वो सुमति को वापस लेकर जाना चाहता है कॉम्प्लेक्स तक, जिसका रीजन काफी क्लियर है। पांच मिलियन यूनिट की बाउंटी लगी हुई है सुमति के ऊपर, तो वो तो हाथ छोड़ने नहीं वाला। इसी बीच हम देखते हैं bhairava versus Ashwatthama, bujji versus Ashwatthama, जो कि मूवी के कुछ एक बहुत ही बढ़िया से सीन थे, बहुत ही हाईलाइटिंग वाले सीन थे। और जैसा मैंने कहा कि ये Kalki यूनिवर्स का पहला पार्ट है, आगे पता नहीं और कितने पार्ट आएंगे, तो मैंने अपने एक्सपेक्टेशन से भी ऊपर की चीज नहीं सोची, मैंने बस बेस लेवल पर ही सोचा कि ये लोग क्या ही दिखा देंगे, और जैसा सोचा वैसा ही निकला। जिस चीज के लिए मैं ज्यादा एक्साइटेड था वो चीज तो काफी बढ़िया थी, डिसअपॉइंट नहीं किया, जो कि था ऑफकोर्स वीएफएक्स और सीजीआई, जो कि इसके ट्रेलर टीजर से ही हम देख सकते थे कि भाई बहुत ही ज्यादा एपिक दिख रहा है। अब चाहे फिर वो फाइट सीन हो या फिर वर्ल्ड बिल्डिंग हो या फिर कुछ कैरेक्टर्स के डिजाइन से क्यों ना हो, स्पेशली वो महाभारत रेफरेंस जो कि बीच बीच में हमें देखने को मिलते हैं और काफी एक बैटल ग्राउंड वाली फीलिंग आती है कि सब लोग बस धरे पड़े हैं और, और बस एक दो कैरेक्टर्स ही है जिनके बीच बातचीत चल रही है। और सच बताऊं तो इसी के दम पर मूवी के अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि हम बढ़िया चीज दिखा सकते हैं और यही चीज इस मूवी को और ज्यादा स्पेशल बना देती है। विजुअल सच में काफी ज्यादा प्लीजिंग थे और काफी ज्यादा अपीलिंग थे, स्पेशली जो वॉर सीन और सेट डिजाइनिंग थी भाई टेन आउट ऑफ टेन। जैसे महाभारत की युद्ध भूमि, यास्किन का फेशियल लुक काफी बैडेस्ट लुक था कमल हसन का, लिटरली बहुत बढ़िया था। बट स्टिल मुझे सबसे ज्यादा बढ़िया जो कैरेक्टर लगा वो था अश्वत्थामा का। मतलब सब चीजों में काफी सीरियस है अपने मिशन को लेकर कि बस अब क्या चीज उसके लिए ज्यादा मायने रखती है वही चीज वो करेगा। तो काफी सीरियस कैरेक्टर था, प्लस काफी जायंट कैरेक्टर था, मतलब समझ रहे हो ना, मतलब एक ह्यूमन बॉडी के हिसाब से वो कैरेक्टर काफी ज्यादा टॉल और चौड़ा था। बीजीएम वगैरह भी अच्छा खासा ठीक ठाक था, नॉट डिसअपॉइंटिंग। अब डिसअपॉइंटिंग चीज क्या आती है मेरे लिए, वो थे इस मूवी के तीन घंटे, जो कि बहुत ज्यादा स्लो फील होता है। लाइक फर्स्ट हाफ के लास्ट के कुछ सीन, सेकंड हाफ की स्टार्टिंग के कुछ सीन। मूवी का क्लाइमेक्स अच्छा है, मूवी की स्टार्टिंग भी अच्छी है, बट बीच के जो कुछ सीन्स होते हैं बहुत स्लो फील होते हैं। स्पेशली अगर आपको लॉन्ग मूवीज देखने की आदत नहीं है तो फिर बहुत ज्यादा।
सेकंड सबसे वाहियात चीज वो थी भैरवा की क्रिंज कॉमेडी, मतलब हर जगह पर बहुत गंदे गंदे जोक्स, जो कि जोक्स भी नहीं थे, इतनी गंदी बचकानी कॉमेडी थी वो। ऐसी बचकानी हरकतें बच्चे तब करते हैं जब उन्हें पोलियो की बूंद नहीं मिलती, क्योंकि एक तो सीन की पूरी टोन खराब कर देते हैं, प्लस कैरेक्टर की इंप्रेशन भी छीन लेते हैं। लगता है कि ये कैरेक्टर तो बस फन ही करता है पूरे दिन, बहुत ज्यादा। दिशा पाटनी के कैरेक्टर को कई सारे लोग यूजलेस भी कह रहे हैं, जो कि मैं अग्री करता हूँ, ज्यादा इनका स्क्रीन टाइम भी नहीं था मूवी के अंदर, पर वही एक की कैरेक्टर था मूवी के अंदर जो प्रभास को कॉम्प्लेक्स के दर्शन कराता है कि भाई देखो ये है कॉम्प्लेक्स, और वहां जाके जिस तरह की अय्याशी वगैरह वो करता है, गाना वगैरह जो आता है, मतलब गाने इस मूवी के रहने दो, एक बस स्टार्टिंग का जो amitabh bachchan वाला गाना है वो मूवी का मुझे ठीक लगा। बाकी कई सारी चीजें जो कि लोग नोट डाउन कर रहे हैं कि भाई काफी सारी जो चीजें हैं वो हॉलीवुड से ही टीपी गई है डायरेक्ट यहाँ पर, तो एक स्टील लाइक एन आर्टिस्ट वाला फॉर्मूला काफी मिसिंग लगता है। लोगों को समझ आ रहा है कि भाई ये तो लाइट सेवियर है, इसको तो हम स्टार वॉर्स में देखते हैं, कि भाई ये तो रेगिस्तान है, ये तो मैड मैक्स फ्यूरी से उठाया गया है। तो ये सारे कुछ जनरल इश्यूज अगर आपने हॉलीवुड वगैरह देखा है तो आपको दिख सकता है कि हाँ ये चीज थोड़ी बहुत रिपीटेटिव लगेगी। खैर आपने ये मूवी अब तक देखी या फिर नहीं देखी, अगर देखी है तो कैसी लगी और नहीं देखी है तो फिर मन बना लो अगर आपका नहीं बन रहा है तो। खैर हम मिलेंगे अगले वीडियो में, till then take care, bye bye.